सो हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम आपको बताने वाले हैं चैप्टर थ्री फिजिक्स Class 12th का CURRENT ELECTRICITY के Important Question जो आपके Compartment और Improvement के पॉइंट के ऑब्वियस से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर एमसीक्यू बताएंगे और साथ में आपको थ्री मार्क्स, टू मार्क्स और फाइव मार्क्स के भी क्या Important Question आपको बताएंगे। और उससे पहले आपको क्या कर लेना है, इससे पहले अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप एक बार झारखंड बोर्ड का पी वाई क्यू क्वेश्चन का सोल्यूशन देख लो। टू थाउजेंड नाइनटीन से लेकर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक का वीडियो अपलोड है, जाकर देखना JAC Board P Y Q playlist search कर लेना हमारे चैनल पर, आपको वहाँ मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हो। साथ ही साथ आपको दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस के मॉडल सेट का सॉल्यूशंस भी देखना है, वो भी मैंने अपलोड किया हुआ है, इस वीडियो को आप देख सकते हो। सभी का लिंक आपको मिल जाएगा Telegram Channel पर। बाकी बात करते हैं आपको सबसे पहले यहाँ क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले याद रखना कि यहाँ को पढ़ना है, सबसे पहले आप पढ़ना है ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होता है, इसका फॉर्मूला आप यहाँ से पढ़ के जरूर जाना, ठीक है। What is drift velocity. Relaxation time पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप इसको मत पढ़ना। तो इंपॉर्टेंट क्या रहेगा, आपको रहेगा ड्रिफ्ट वेलोसिटी। साथ ही साथ इसके बाद एक चीज़ और आपको पढ़ना रहेगा, उसको हम लोग बोलते हैं मोबिलिटी, है ना। तो एक टर्म होता है मोबिलिटी, इन दोनों को पढ़ना कि क्या होता है मोबिलिटी और क्या होता है ड्रिफ्ट वेलोसिटी, इसको पढ़ के चले जाना, ठीक है। मेरा physics with abhijeet singh चैनल है यूट्यूब पर, physics with abhijeet singh, वहाँ सर्च कर लेना, वहाँ पर आपको इसका पूरा लेक्चर मिल जाएगा, वहाँ पर आप जाके इन सब टर्म को पढ़ लेना अच्छे तरीके से, ठीक है। यहाँ पर आएगा, फिर आता है relationship between the electric current and drift velocity and direction of Ohm's law. जहाँ से क्वेश्चन मैं कहता हूँ थ्री या फाइव मार्क्स के लिए, है ना, थ्री और फाइव मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। देखो प्रूफ क्या आता है बताता हूँ। यहाँ पर, यहाँ जो आपसे प्रूफ पूछा जा सकता है, वो प्रूफ आपसे पूछा जा सकता है, वो इस प्रूफ कि relationship between the electric current and drift velocity, formula होता है I is equal to N E A V D, ठीक है। आई को हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक करंट, धारा बोलते हैं, एन को बोलते हैं number of electron, free electrons per unit volume, है ना। ई को बोलते हैं एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है, ए होता है क्रॉस सेक्शन एरिया, और वी डी को हम लोग बोलते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी, जिसको बोलते हैं अपवाह वेग बोलते हैं। इसका प्रूफ पढ़ लेना, इसका डेफिनेशन पढ़ लेना, ठीक है। और यहीं से हम ओम्स लॉ का भी प्रूफ करते हैं, इसको भी आप चाहो तो पढ़ सकते हो, ठीक है, देख लेना अच्छे तरीके से। फिर हम पढ़ेंगे resistance and formula and its dependency. इसमें क्या पढ़ना है रेजिस्टेंस वाले में, इसको आप वन मार्क्स में एमसीक्यू के लिए पढ़ लेना अच्छे तरीके से। क्या आता है इसमें, क्वेश्चन आता है कि जो रेजिस्टेंस की वैल्यू होती है वो R equal to rho into L by A होता है। ये फॉर्मूला पढ़ा, याद रखना। ये जो रेजिस्टेंस होता है यहाँ पर आर, ये डिपेंड करता है किस किस फैक्टर पे डिपेंड करता है, रेजिस्टिविटी, इसको हम लोग बोलते हैं विशिष्ट प्रतिरोध बोलते हैं रो को, है ना, जिसको हम बोलते हैं रेजिस्टिविटी या विशिष्ट प्रतिरोध बोलते हैं। एल होता है उस length of the conductor, conductor मतलब चालक का लेंथ कितना होता है, ए को बोलते हैं क्रॉस सेक्शन एरिया बोलते हैं। पढ़ लेना, याद रखना कि ये जो रो है ये किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है सिर्फ टेम्परेचर और मटेरियल पर। मतलब अगर कॉपर का मटेरियल है तो सारे कॉपर मटेरियल का एक समान टेम्परेचर पे यानी फिक्स टेम्परेचर पे सभी के लिए इस रो की वैल्यू क्या होती है, फिक्स होती है। इस पॉइंट का रखना, डायरेक्टली आपसे एमसीक्यू में ऐसे वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यानी ये रो डिपेंड किस पे करता है, एक तो डिपेंड करता है उस धातु पर, यानी वो मटेरियल किससे बना हुआ है उस पर डिपेंड करता है, और दूसरा डिपेंड करता है टेम्परेचर। अगर इन दोनों में से कोई भी चेंज नहीं होगा तो रो की वैल्यू भी कभी भी चेंज नहीं होगी। इस पॉइंट को याद रखना, ठीक है, ये पॉइंट याद आएगा अच्छे तरीके से। उसके बाद देखो आप फॉर्मूला पढ़ते हैं कौन सा, टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टिविटी, है ना, टेम्परेचर डिपेंडेंस ऑफ रेजिस्टिविटी। इसका आप एक ग्राफ पढ़ लेना, एनसीईआरटी में दिया अच्छे तरीके से। और किस किस के लिए पढ़ना है आपको, एक तो पढ़ना है आपको कंडक्टर्स के लिए, यानी सुचालक के लिए, सेमी कंडक्टर इसको बोलते हैं अर्धचालक, दोनों के लिए जरूर पढ़ के चले जाना। बताते क्या क्या आता है। सबसे पहले बात करते हैं कंडक्टर। कंडक्टर के लिए जो ग्राफ होता है वो कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है, ये होता है हमारा चालक के लिए टेम्परेचर के साथ, ठीक है, ये ग्राफ याद रखना अच्छे तरीके से। अगर आपसे पूछा जाए सेमी कंडक्टर का क्या होता है, तो सेमी कंडक्टर का जो ग्राफ बनता है वो कुछ इस टाइप से होता है। सेमी कंडक्टर मतलब कि सिलिकॉन आप बोल सकते हो, silicon is a semiconductor, silicon को हम लोग अर्धचालक बोलते हैं। इसके जो रेजिस्टिविटी यानी इसको बोलते हैं विशिष्ट प्रतिरोध और तापमान यानी टेम्परेचर का बीच का जो ग्राफ होता है वो कुछ इस तरीके से ऐसे जाता है। टच मत करना, इतना माना ये चीज़ आता है। पहले हमने बता दिया आपको कंडक्टर के लिए ये वाला ग्राफ पर चले जाना अच्छे तरीके से। ये वाला ग्राफ हो सकता है इस बार आपसे JAC Board भी पूछ सकता है, क्योंकि JAC Board के क्वेश्चन बैंक में ये क्वेश्चन दिया हुआ है। और अगर ध्यान देना तो JAC Board के क्वेश्चन बैंक से ही मैक्सिमम क्वेश्चन आए थे एट्टी टू नाइन्टी परसेंट, ठीक है। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर, ठीक है। सुचालक यानी कंडक्टर और अर्धचालक मतलब सेमी कंडक्टर का ग्राफ, दोनों यहाँ तक चले चले जाना। बाकी इसका ग्राफ हो जाएगा। तो एक रेजिस्टेंस का फॉर्मूला भी रखना कि जो रेजिस्टेंस डिपेंड करता है टेम्परेचर पे, वो आर टी का फॉर्मूला होता है R T equal to R naught into one plus alpha T minus T naught, है ना। ये वाला फॉर्मूला भी एक बार आप देख लेना, हो सकता है ये फॉर्मूला भी आपसे कहीं ना कहीं पूछ लिया जाए, ठीक है। अब यहाँ पर चीज़ें क्या होती है थोड़ा सुन लेना। ये जो आर नॉट होता है, जब टेम्परेचर टी नॉट होगा तो टेम्परेचर तो रेजिस्टेंस कितना होता है आर नॉट, और जब टेम्परेचर टी हो जाता है तो इसका रेजिस्टेंस कितना आता है आर टी हो जाता है। अल्फा का बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ, इसे बोलते हैं टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस या टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टिविटी, ठीक है, इस अल्फा। और इस अल्फा की वैल्यू रखना कि इस अल्फा की वैल्यू है ना, इस अल्फा की वैल्यू पॉजिटिव होती है किसके लिए, कंडक्टर के लिए। इतना JAC Board आपसे पूछेगा नहीं, फिर भी याद रखना कि अल्फा की वैल्यू कंडक्टर के लिए इसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है और सेमी कंडक्टर के लिए इसकी वैल्यू नेगेटिव होती है, ठीक है। अब क्यों होता है वो आप चाहे तो ग्राफ से भी देख सकते हो, है ना। ग्राफ देखना कि ये पॉजिटिव कब आता है, जब ये बढ़ेगा, बढ़ेगा मतलब रेजिस्टिविटी रेजिस्टिविटी किसका बढ़ता है, है ना, किसका बढ़ता है, रेजिस्टिविटी बढ़ता है हमेशा चालक के लिए मतलब कंडक्टर के लिए, इसलिए वैल्यू होगी हमेशा पॉजिटिव, है ना। इसका क्या आता है, अल्फा के लिए क्या होती है, पॉजिटिव आती है, ठीक। देखता है सेमी कंडक्टर के लिए इसकी वैल्यू डिक्रीज करती है, इसलिए इसकी वैल्यू यानी जो अल्फा की वैल्यू क्या होती है वो नेगेटिव हो जाती है। इतना कुछ पढ़ लेना, क्वेश्चन यहाँ से आने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे इस बार।
नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं resistance in series and parallel, voltage and current division. तो इसमें आप series combination and parallel combination of resistance अच्छे तरीके से पढ़ के चले जाना, कौन कौन सा। तो सीरीज कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला होता है R S is equal to R one plus R two plus R three and so on, ठीक है। ये होता है किसका, सीरीज कॉम्बिनेशन का। क्या होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला होता है one by R P is equal to one by R one plus one by R two and so on, ठीक। अब दोनों में क्या इंपॉर्टेंट याद रखना, एक पॉइंट मेरी बात सुनना अच्छे तरीके से, क्या क्या पूछता है एमसीक्यू में आपसे, याद रखना सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट सब में सेम फ्लो करता है, ठीक है। क्या सेम रहता है, करंट रहता है सेम, याद रहेगा, यानी धारा एक समान होती है। कब, जब हम लगाते हैं श्रृंखला क्रम में, तो श्रृंखला क्रम में क्या क्या सेम रहेगा, श्रृंखला क्रम में जो सेम होता है वो धारा होती है, ठीक। और पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या सेम होता है, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो सेम होता है उसे हम बोलते हैं वोल्टेज, यानी विद्युत विभव, वो क्या होता है, वो सेम रहता है, यानी एक समान रहता है, ठीक। तो समांतर क्रम में क्या सेम रहेगा, समांतर क्रम में जो सेम रहता है वो उसको हम बोलते हैं विभवांतर या पोटेंशियल या विभव, पोटेंशियल, है ना, ये एक समान रहता है, इसको याद रखना, एमसीक्यू में डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। Cell in series and parallel combination का फॉर्मूला चाहे तो देख सकते हो, आने का चांस बहुत कम होता है, लेकिन फिर भी याद रखना कि सीरीज कॉम्बिनेशन की हम बात करें सेल में, तो सीरीज कॉम्बिनेशन में जो सेल का फॉर्मूला होता है वो नेट ईएमएफ का फॉर्मूला होता है, वो होता है ई, सीरीज में होता है वो होता है E one plus E two plus E three, ऐसे, ठीक है। किसके लिए, ये सीरीज के लिए होता है। इसके जो इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है आर, जो फॉर्मूला होता है आर इक्विवेलेंट, आर एस का फॉर्मूला होता है वो होता है R one plus R two plus R three. ये किसके लिए बताया मैंने, ये बताया मैंने सीरीज कॉम्बिनेशंस के लिए है। आपने पढ़ा होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा है इसको मत पढ़ना आप, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत कम है। चलो बात करते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होगा। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो फॉर्मूला होता है ईएमएफ का, नेट ईएमएफ जो होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन में वो ई के ही इक्वल हो जाता है, ठीक। अगर सारे वोल्ट, सारे सेल एक समान है, सभी के सभी आइडेंटिकल हैं, तो जो नेट ईएमएफ का फॉर्मूला आता है ईपी, वो ई के ही इक्वल हो जाता है। बात करते हैं तो उसको रेजिस्टेंस के लिए क्या होती है, तो रेजिस्टेंस जो पैरेलल कॉम्बिनेशन में आता है, अगर सेल को हमने पैरेलल कॉम्बिनेशन लगाया है तो आरपी की वैल्यू होती है one by R one plus one by R two, मतलब जैसा कि पैरेलल कॉम्बिनेशन में होता है वैसा ही फॉर्मूला होता है इसका, ठीक। बात समझ आ गया। Power consumption by series and parallel combination नहीं पढ़ना है, इसका सिर्फ आप फॉर्मूला पढ़ लेना, ठीक। तो पावर कंजम्पशन का फॉर्मूला क्या होता है, पावर कंजम्पशन का फॉर्मूला होता है वो वोल्टेज इंटू करंट होता है, या फिर इसको बोलते हैं वी स्क्वायर बाई, है ना, इसको आर बोलते हैं, या ये लिख लेना चाहे तो इसको आप हम आई स्क्वायर इंटू आर बोलते हैं ना। ये पावर कंजम्पशन का फॉर्मूला होता है, ठीक। याद रखना अच्छे तरीके से इसको पढ़ लेना। बाकी सीरीज कॉम्बिनेशन पैरेलल कॉम्बिनेशन पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस पावर का फॉर्मूला पढ़ना कि पावर कितना खपत करता है, तो पावर का फॉर्मूला होता है वो वोल्टेज इंटू करंट होता है, या फिर वोल्टेज का स्क्वायर डिवाइड बाय रेजिस्टेंस होता है, या फिर करंट का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस होता है। ये तीन फॉर्मूला होता है वोल्टेज, ये पावर कंजम्पशन का, ठीक है। तो इतना याद रखना अच्छे तरीके से।
लास्ट आता है किरचॉफ्स का करंट एंड वोल्टेज लॉ। देखो अब बताता हूँ क्या क्या, ये दोनों क्वेश्चन 2024 में आपके फाइनल बोर्ड में क्वेश्चन आ चुका है 5 मार्क्स का। फिर से इस क्वेश्चन को पढ़ के जरूर चले जाना, हो सकता है क्वेश्चन को ये रिपीट कर दे, तो अभी भी आपके लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किरचॉफ्स का करंट लॉ क्या होता है, वोल्टेज लॉ होता है क्या होता है, याद रखना। करंट लॉ को हम लोग जंक्शन लॉ बोलते हैं और वोल्टेज लॉ को हम लोग लूप लॉ भी बोलते हैं, ठीक है। करंट लॉ किस पर बेस्ड होता है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज यानी आवेश के संरक्षण नियम पर आधारित होता है। और किरचॉफ्स का जो वोल्टेज लॉ होता है वो ऊर्जा के संरक्षण नियम मतलब कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पर आधारित होता है, बेस्ड होता है। व्हीटस्टोन ब्रिज का इस पर उन्होंने प्रूफ पूछा था, तो व्हीटस्टोन ब्रिज के क्या करना कि आपको व्हीटस्टोन ब्रिज का डायग्राम बनाना आना चाहिए, ठीक है। इसका अगर प्रूफ चाहिए तो प्रूफ मैं कहता हूँ फिर से, आप चाहो तो मेरा physics with abhijeet singh channel search करो यूट्यूब पर, आ जाएगा, है ना। बाकी टेलीग्राम पे इसका आपको मैं लिंक सेंड कर दूंगा, वहाँ पे सभी का डिरेक्शंस किया हुआ है, आप चाहो तो कर सकते हो। नहीं आता है तो कम से कम आप क्या करना आपको एग्जाम में एटलीस्ट कम से कम इसका डायग्राम बनाकर जरूर चले आ जाना, ठीक है। डायग्राम बताता हूँ, डायग्राम कैसे बनता है व्हीटस्टोन ब्रिज का, वैसा बनता है। ये पी होता था हमारे पर और इस रेजिस्टेंस को हम बोलते थे आर, ठीक। यहाँ पर लगा देते हैं हम लोग गैल्वेनोमीटर, ठीक है, इन दो पॉइंट के बीच में। उसके बाद में एक पॉइंट चूज करते थे यहाँ पर, इसे बोलते थे रेजिस्टेंस क्यू, और फिर से हम यहाँ एक रेजिस्टेंस लगाते थे, इसकी वैल्यू थी एस, ठीक। पॉइंट का नाम लिख सकते हैं, पॉइंट का नाम ये हमारा व्हीटस्टोन ब्रिज का मैं आपको बताता रहा हूँ, इसका डायग्राम ऐसा बनता है, तो डायग्राम याद करके चले जाना एटलीस्ट, ठीक है। इस पॉइंट को बोलते हैं ए, सेकेंड पॉइंट होता है हमारे पास बी, ठीक। इस पॉइंट को बोलते हैं सी, इस पॉइंट को बोलते हैं डी, ठीक। अब याद रखना जो करंट जाती है यहाँ से वो करंट दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, ठीक। तो कुछ करंट इस गैल्वेनोमीटर से भी क्रॉस करना चाहिए था, तो उसमें कंडीशन पूछी जाती है कि what is the condition for balance Wheatstone bridge, यानी जब आपका व्हीटस्टोन ब्रिज संतुलित होता है उस समय, है ना, जब आपका व्हीटस्टोन ब्रिज संतुलित होता है उस समय कंडीशंस क्या होती है। तो कंडीशन याद रखना कि for the balance Wheatstone bridge का कंडीशन याद रखना, ठीक है, बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज, ठीक है। तो बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज की जो कंडीशन होती है वो याद रखना क्या होता है, जब resistance P by Q is equal to R by S हो जाए, इस कंडीशन को बोलते हैं हम लोग बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज। मतलब कि जब ratio P divide by Q ये इक्वल हो जाए resistance R divide by S के, इस कंडीशन में क्या बोलते हैं, बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज बोलते हैं। इस कंडीशन में क्या होती है कि इसमें जब ऐसी कंडीशंस होती है तो जो गैल्वेनोमीटर से करंट फ्लो करेगा आई जी, है ना, इस समय आई जी की वैल्यू जीरो हो जाती है, मतलब कि गैल्वेनोमीटर से कोई भी करंट फ्लो नहीं करता है। और याद रखना ऐसा तब होता है जब पोटेंशियल सी और पोटेंशियल डी दोनों पॉइंट का पोटेंशियल सेम हो जाए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंडीशन है, कभी-कभी आपसे यही पूछा जा सकता है।
ठीक है, कि सी पॉइंट और डी पॉइंट का पोटेंशियल सेम हो जाए। अगर पोटेंशियल में कोई डिफरेंस नहीं होगा तो करंट भी फ्लो नहीं करता है, इसलिए यहाँ पर गैल्वेनोमीटर से आपका कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। ठीक है, बात इतनी याद आ गई। और इसीलिए हमने वोल्टेज लिख दिया वी। कंडीशन याद रखना, एक और कंडीशन आपसे क्या पूछा जाता है, मेरी बात को ध्यान सुनना। कहा जाता है कि अगर हम गैल्वेनोमीटर और इस बैटरी को इंटरचेंज कर दें, मतलब कि जहाँ पर लगा है गैल्वेनोमीटर वहाँ हम वोल्टेज बैटरी लगा दें, और जहाँ लगा है आपका बैटरी यानी इसका वोल्टेज भी है, यहाँ पर हम क्या लगा दें, अगर गैल्वेनोमीटर को लगा दें, मतलब इन दोनों के पोजीशन को अगर हम इंटरचेंज कर दें तो गैल्वेनोमीटर के रीडिंग में क्या चेंज आएगा, तो कोई चेंज नहीं आएगा, जितना पहले था अभी भी उतना ही रहेगा। ये क्वेश्चन भी आपसे ऑलरेडी इस बार 2024 में पूछा जा चुका है, पूछा जा चुका है, जिसको मैंने पहले भी कहा था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस चैप्टर से इतना ही क्वेश्चन याद रखना, किरचॉफ्स लॉ को अच्छे से पकड़ चले जाना, व्हीटस्टोन ब्रिज को अच्छे, अच्छे तरीके से पकड़ चलाना, मीटर ब्रिज का हो सके तो आप इसका डायग्राम चलना, एनसीईआरटी में है। वैसे मीटर ब्रिज आपके सिलेबस से आई थिंक अब हट चुका है, नहीं पढ़ना चाहिए। ठीक है, बाकी आपको मैंने यहाँ सारा लिंक दे चुका हूँ, इस सबको लिंक को चाहे तो फॉलो कर लेना टेलीग्राम ग्रुप को, और आप चाहे तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में व्हाट्सएप का भी हमने एक चैनल बनाया है, व्हाट्सएप चैनल को भी जाकर सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप पे और टेलीग्राम चैनल पर। बाकी Instagram पर हमें फॉलो कर लेना, ताकि आपको जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप हमें Instagram पर मैसेज कर देना, हम आपके आंसर देने की हमेशा कोशिश करते हैं। ठीक है, तो बाकी jharkhand education सब्सक्राइब कर दो। दूसरी बात मैं कहता हूँ कि आप चाहे तो अगर मेरा आपको डिटेल्स लेक्चर देखना है तो आप एक बार यूट्यूब चले जाना, physics with abhijeet singh चैनल पे, है ना। ये मेरा पर्सनल चैनल है फिजिक्स के लिए, यहाँ पर मैं आपको बहुत ही डिटेल्स लेक्चर में आपको सारे Class 12th वाले पोर्शन को मैं कवर करता हूँ। ठीक है, तो physics with abhijeet singh चैनल को अच्छे से पढ़ लेना, यहाँ पर आपको सारा डेरिवेशंस मिल जाएगा चैप्टर 1 और 2 एंड 3 का। बाकी आगे कोई लेक्चर यहाँ पर अपलोड है, आप वहाँ से भी जाके देख सकते हो। तो आज के लिए फिलहाल इतना रखते हैं, बाकी नेक्स्ट वीडियो आपको डेली 1 से 2 वीडियो हम आपको जल्दी जल्दी अपलोड करेंगे, ताकि 3 से 4 दिन में आपके सारे Important Question आपको बता दें। इसके बाद हम आपका लाइव टेस्ट भी हम लेना चाहेंगे, जैसे एमसीक्यू का टेस्ट क्या आएगा, कैसे क्वेश्चन क्वेश्चन पूछे सकते हैं, Important Question, एमसीक्यू वो क्वेश्चन, और कुछ क्वेश्चन आपको हम डेरिवेशन वाले भी ट्राई करेंगे, जिसका हम डेरिवेशन आपको हम बता दें। ठीक है, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बाकी अपने जूनियर्स को भी को भी वो तो ताकि वो, वो भी इस चैनल को फॉलो करे, ताकि उनको भी हेल्प हो जाए विथ टाइम।